क्षेत्र के विकास के लिए एक हजार करोड़ रुपए दीजिए, अगर नहीं दिए तो फिर मांगेंगे, उसके बाद में नहीं दिए तो समझ लीजिएगा हम आपकी पार्टी में नहीं हैं, गठबंधन में हैं, और अगर हम चमक गए तो फिर आप मुसीबत में पड़ जाएंगे। जीतन राम मांझी ने CM Nitish पर बड़ा हमला बोला है और साफ तौर पे अपने क्षेत्र इमामगंज के विकास के लिए एक हजार करोड़ रुपए की मांग कर दी है और अल्टीमेटम दे दिया है कि अगर आप नहीं देंगे तो हम फिर मांगेंगे, और उसके बाद भी नहीं दिया तो ध्यान रखा जाए कि हम आपकी पार्टी में नहीं हैं, गठबंधन में हैं। यानी साफ तौर पे कह रहे थे कि इस वक्त अगर आप मुखिया हैं तो उसमें हमारी भी भूमिका है, अगर हम इधर उधर हो गए तब आपकी मुख्यमंत्री की कुर्सी खतरे में पड़ सकती है। तो साफ तौर पे एक तरीके से कह सकते हैं खुलेआम धमकी दी है जीतन राम मांझी ने बिहार के मुखिया CM Nitish को। जीतन राम मांझी कब क्या बोल जाएं इसके बारे में कोई नहीं अंदाजा लगा सकता। कल ही वो एनडीए के नेताओं को नसीहत दे रहे थे और कह रहे थे कि जिस तरह की बयानबाजियां एनडीए के नेता कर रहे हैं ये एनडीए के सेहत के लिए अच्छा नहीं है और इस तरह की बयानबाजी नहीं करनी चाहिए। लेकिन आज जो है खुद CM Nitish पर एक बड़ा हमला बोला है। तो सवाल ये उठ रहा है कि आखिर जीतन राम मांझी अचानक NitishKumar पर इतने एग्रेसिव क्यों हो गए? तो इसका जवाब ये हो सकता है कि आने वाले वक्त में एमएलसी का चुनाव होना है, स्थानीय प्राधिकार कोटे से कई एमएलसी का चुनाव होना है, इसको लेकर हो सकता है जीतन राम मांझी CM Nitish पर दबाव बना रहे हों, क्योंकि आपको पता होगा जीतन राम मांझी की बहू जो है दीपा संतोष मांझी, वो भी लगातार से अब सुर्खियां में आना शुरू हो गई हैं, कई तरीके से आपत्तिजनक टिप्पणी कर रही हैं और इस बात की पूरी कोशिश कर रही है कि वो चर्चा में रहे। तो हो सकता है कि उनकी बहू को एमएलसी के लिए मौका मिले, इसको लेकर जीतन राम मांझी ने मोर्चा खोल दिया है और सीधे तौर पर अल्टीमेटम दे दिया है। हालांकि गौर करने वाली बात यह भी है कि कल जब वो एनडीए के नेताओं को नसीहत दे रहे थे उस वक्त नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव पर भी निशाना साधा था और कहा था कि जब भी एनडीए के अंदर बयानबाजियां होती हैं तब तेजस्वी यादव सीएम बनने का सपना देखने लगते हैं, लेकिन हर बार उनका सपना टूट जाता है और वो सपना पूरा कभी नहीं होगा। यानी साफ तौर पे जीतन राम मांझी CM Nitish को यह बताना चाहते हैं कि हम आपके साथ खड़े हैं, लेकिन आपको हमारे लिए सोचना होगा। और उन्होंने साफ तौर पे कहा है कि हम राजनीति का अंतिम पारी खेल रहे हैं और हम अपयश लेकर नहीं जाना चाहते, हम यश कमाना चाहते हैं, नाम कमाना चाहते हैं, ताकि हमारे क्षेत्र के लोग हमको अच्छे कामों के लिए याद करें। बता दें कि वो इमामगंज में मौजूद थे, वहां पर कुछ लोग मौजूद थे, कार्यकर्ता मौजूद थे। वहां पर उनके बेटे इस वक्त बिहार सरकार में मंत्री संतोष मांझी भी थे और कहा कि आप एक हजार करोड़ का एस्टिमेट बनाइए और हम नीतीश सरकार से मांग करेंगे। उन्होंने ये भी कहा कि हमें उम्मीद है कि हमारी मांग को मान लिया जाएगा और हम कई योजनाओं की शुरुआत अपने इलाके में करना चाहते हैं ताकि हम जो है नाम कमा पाएं, लोगों के बीच अच्छा मैसेज जाए, क्योंकि हम राजनीति का अंतिम पारी खेल रहे हैं और हम जो है यश चाहते हैं। तो साफ तौर पे जीतन राम मांझी के इस बयान के बाद सीएम नीतीश की नींद उड़नी तय है, क्योंकि इस वक्त सीएम नीतीश बीजेपी नेताओं के निशाने पर हैं। लगातार ये कहा जा रहा है कि बिहार जो है वो पुलिसिया तंत्र में बदल चुका है। लगातार बीजेपी के नेता सीएम नीतीश पर निशाना साध रहे हैं, बीजेपी के विधायक नीतीश मंत्री को घेर रहे हैं। ऐसी परिस्थिति में जब शराबबंदी को लेकर बालू खनन, अवैध बालू खनन को लेकर सीएम नीतीश लगातार निशाने पर हैं, ऐसी परिस्थिति में अगर जीतन राम मांझी मोर्चा खोल देते हैं खुले तौर पे, और ये अल्टीमेटम ही है, कह दिया है साफ तौर पे, अगर बात नहीं मानी गई तो ध्यान रखिएगा हम आपकी पार्टी में नहीं हैं, गठबंधन में हैं, और अगर हम बगावत कर दिए तो चमक जाएंगे और आपके लिए मुसीबत खड़ी हो जाएगी। तो साफ तौर पे जीतन राम मांझी ने जो है खुली चुनौती दी है। अब देखने वाली बात होगी कि क्या जेडीयू इस पर कोई जवाब देती है। जवाब है नहीं, जेडीयू इसे मैनेज करने की कोशिश करेगी, क्योंकि इस वक्त जीतन राम मांझी की पार्टी के पास चार विधायक हैं। अगर वो आरजेडी के खेमा में चले जाते हैं तो कहीं ना कहीं सीएम नीतीश की दावेदारी जो है वो कमजोर होगी, उनकी स्थिति कमजोर होगी। तो एक बड़ी खबर बिहार की सियासत से आ रही है, जीतन राम मांझी ने खुलेआम धमकी दे डाली है, अल्टीमेटम दे दिया है, और जीतन राम मांझी के इस बयान के बाद अब बिहार की सियासत जो है वो गरमाना तय है। अब देखने वाली बात होगी इसको लेकर नेताओं के क्या बयान आते हैं, बीजेपी की तरफ से क्या कुछ बयान आता है, हमारी नजरें बनी रहेंगी। आप देखते रहें जनता जंक्शन। बहुत बहुत धन्यवाद।